अब खबरें विस्तार से। कोरोना की तीसरी लहर में पहली बार 24 घंटे में कोरोना वायरस के 2 लाख से ज्यादा मामले मिले हैं और 379 मौतें दर्ज की गई हैं। इस दौरान 84,000 लोग ठीक भी हुए हैं। साथ ही सक्रिय मामलों की संख्या 1,60,000 हो गई है। अब कुल 11,98,000 एक्टिव केस हो चुके हैं। सभी राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों में अब तक 3 करोड़ लोग कोविड की चपेट में आ चुके हैं। बता दें कि महाराष्ट्र में 46,000 नए मरीज मिले हैं। इस दौरान 32 मौतें भी दर्ज की गई हैं। उधर दिल्ली में पिछले 24 घंटे में 27,000 नए कोरोना मामले सामने आए हैं। साथ ही एक दिन में 40 मरीजों की मौत की भी पुष्टि हुई है। यानी जनवरी के शुरुआती 12 दिन में कोरोना से 133 संक्रमितों की मौत हो चुकी है। वहीं कोरोना की रफ्तार को देखते हुए पीएम मोदी आज देश के मुख्यमंत्रियों के साथ बैठक करेंगे।